दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। कल के हमारे वीडियोस में कई सारे कमेंट्स हैं, उनमें से हमने दो कमेंट्स यहाँ पे चुने हुए हैं, उनका हम जवाब देंगे। साथ ही पॉलीकैब इंडिया की जो वर्तमान स्थिति है, क्या स्टॉक प्राइस है, क्या वैल्यूएशन है, लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स कैसे रहे, वो भी हम अपडेट करेंगे और किस प्रकार की कंपनी उसके बारे में हम जानकारी देंगे। तो संजय साहब का यहाँ पे जो प्रश्न है कि नमस्ते, पॉलीकैब में पैसा डबल हो गया है, सौ शेयर्स हैं इनके पास, क्या करें, प्रॉफिट बुक करें? और लेटेंट व्यू एवरेज प्राइस 365 का है इनके पास, जो भी एवरेज किया धीरे धीरे एक्युमुलेट किया, ये भी आपके सुझाव से लिया था। तो पॉलीकैब नो डाउट बहुत बढ़िया कंपनी थी, हम शुरू से इस पर वीडियो बना रहे थे और उस पर हम डिटेल्स में चर्चा आज भी करेंगे। देखिए, प्रॉफिट बुक करने का जो हमने कॉन्सेप्ट बताया था कुछ वीडियोस में, दरअसल वो इसलिए बताया था कि जैसे आपका सौ रुपये डबल हो गया, दो सौ रुपये हो गया, तो ये सौ रुपया आप जो आपकी कॉस्ट लगी है वो बुक कर लीजिए। वो हमने इसलिए बताया था कि जब बुलरन था तो बहुत सारे लोगों के पैसे डबल हो गए, ट्रिपल हो गए, लेकिन वहाँ पे हुआ क्या कि उनके पास जो सारी पूंजी थी उन्होंने निवेश कर दी थी। और हुआ बुल मार्केट के बाद जब रशिया यूक्रेन का केस हुआ, उसके पश्चात जो भी ऊपर Stocks गए थे वो सीधे आके फिर आधे प्राइस पे हो गए। जिसने जितना पैसा लगाया था एक डेढ़ साल बाद फिर वहीं खड़ा है। तो ऐसे में उनको क्या पश्चाताप हो रहा था कि आज भी हम वहीं खड़े हैं। तो बहुत सारे लोगों के रिएक्शंस आते थे कि आपने ये स्टॉक बताया था और फिर यहीं पे आके गिर गया, अब क्या करें। दरअसल होता क्या है कि StockMarket, देखिए बुलरन आया तो वहाँ पे थोड़ा सा प्रॉफिट इसलिए बुक करना चाहिए जो रिटेल निवेशक हैं कि उनके पास लिमिटेड पूंजी होती है और वो सारी पूंजी लगा देते हैं और रेगुलर इनकम बहुत सारे लोगों के पास नहीं होती है। तो होता है क्या कि अगर वो डबल हो गया और वहाँ पे उन्होंने कॉस्ट जो यानी उनका जो मूलधन है नहीं निकाला और लंबे समय के यदि निवेशक हैं तो सौ रुपये अपना निकाल लीजिए, सौ रुपये पड़ा रहने दीजिए। तो बाकी का जो शेयर्स पड़े रहेंगे, मान लीजिए सौ शेयर्स हैं तो पचास शेयर्स यदि पड़े रहेंगे, लाइफ टाइम के लिए छोड़ दीजिए ना, वो उसमें आपका पैसा कुछ रह ही नहीं गया, वो आपका प्रॉफिट है जो आपको अनवरत और भी बना के देता रहेगा भविष्य में। यदि आप सक्षम हैं, आप प्रॉफिट ना बुक करें, आपके पास जो है रेगुलर इनकम के संसाधन है और भी गिरेगा तो और ख़रीदेंगे, तो वहाँ पे फिर किसी प्रकार का रिग्रेट भी नहीं होना चाहिए कि अरे गिर गया, अगर हम ऊपर के लेवल पे बेच लिए होते तो हम इस समय और ख़रीद सकते थे। या आपने यहाँ पे बेचा और जैसे ही बेचा ये भागना शुरू किया तो आपको लगेगा कि मैंने बेच दिया, नहीं तो मुझे और भी ज़्यादा प्रॉफिट बनता। तो ये सारी बातों का कंक्लूज़न आप स्वयं निकाल के निर्णय लें। मैंने दोनों चीज़ें आपसे कह दी, क्योंकि बुल रन वाला केस के चलते हमने कई लोगों को फिर ये सलाह दी थी कि जब भी आपका पैसा डबल हो तो अपना पैसा एटलीस्ट निकाल लीजिए, क्योंकि आपके पास पैसा ही नहीं है, इतनी एस I P की, इतनी एस I P की, सारा पैसा आपने लगा रखा है और जब गिरता है तो फिर आपके पास उस समय पैसे नहीं होते हैं। तो लेटेंट व्यू के लिए भी आपको शुभकामनाएं और पॉलीकैब इंडिया के लिए भी आपको शुभकामनाएं। अच्छी कंपनियां हैं, इनको आप बनाए रखिए और अगर चाहते हैं आप इसमें तो आप अपने हिसाब से प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, जैसा कि हमने कहा। यहाँ पे नवनीत साहब का ये कमेंट है, कल का हमने जो लेटेंट व्यू का वीडियो बनाया था कि sir Latent View and KPIT Happiest Minds में से अच्छा कौन सा रहेगा ज़्यादा रिटर्न के लिए। देखिए, ज़्यादा रिटर्न के लिए आप स्मॉल कैप की कंपनी चाहते हैं तो आप लेटेंट व्यू में जा सकते हैं, या आप मध्यम साइज़ की यानी मिड कैप की कंपनी चाहते हैं तो आप जो है हैप्पीएस्ट माइंड्स में जा सकते हैं, या फिर लार्ज कैप की कंपनी है KPIT, इसके साथ जा सकते हैं, या फिर आप स्मॉल कैप मान लीजिए एक सेक्टर की आप दो Stocks रखना चाहते हैं तो लेटेंट व्यू रख लिया आपने एक स्मॉल कैप और KPIT रख लिया एक लार्ज कैप। हालांकि दोनों कंपनियों में आपको बिजनेस में डाइवर्सिफिकेशन मिल जाएगा। जैसे कि लेटेंट व्यू को जैसे कि हमने कल चर्चा की थी कि डेटा एनालिटिक्स की कंपनी है। दूसरा KPIT देखें तो KPIT भी IT software कंपनी, लेकिन थोड़ा सा इनका जो फोकस है वो मेनली है मोबिलिटी टेक्नोलॉजीज़ में। इनके जो सेंटर्स हैं जैसे कि यूरोप हो गया, USA, Japan, China, Thailand, of course Bharatvarsh में भी, तो जो नई नई गाड़ियाँ आ रही हैं उनमें जो आर एन डी हो रही है कि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को जो इंटीग्रेट करते हुए, क्योंकि आने वाला समय जो है ऑटोमेशन का है, तो इस वजह से KPIT देखें तो उस पर ज़्यादा इनका एक्सपोजर है। तो दोनों आपको जो डाइवर्सिफिकेशन इन दो कंपनियों के रखने से मिल जाता है। बाकी हैप्पीएस्ट माइंड्स भी बढ़िया कंपनी है, तो स्मॉल कैप या आप KPIT भी एक लार्ज कैप की कंपनी, हालांकि बड़ी हो गई है, लार्ज कैप वैल्यूएशन वाइज भी देखा जाए तो काफ़ी बड़ी लग रही है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें, वैल्यूएशन वगैरह देख लें, क्योंकि IT software में बहुत सारे अप डाउन अप डाउन होते रहते हैं। काफ़ी तेज़ से KPIT भागा भी है और रिजल्ट्स भी अच्छे थे, तो यही मैं कहना चाहूँगा। बाकी अच्छी तीनों कंपनियाँ हैं। अब आइए जानते हैं कि पॉलीकैब इंडिया इतना बड़ा मल्टी बैगर क्यों बना। तो सबसे पहले हम कुछ संख्याएं देख लेते हैं। आज का जो स्टॉक प्राइस है करीब 11 बजे के आसपास जब वीडियो बन रहा है 23 अगस्त को 5131, और अगर आप साल का हाई देखेंगे तो 5145, यानी कि शुद्ध रूप से अपने हाई पे ही ट्रेड हो रहा है। एक साल पहले था 2310 का, यानी कि 52 वीक का लो, और 118% जो है एक साल में रिटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। जिन्होंने छः महीने पहले भी निवेश किया उनको भी 70% ज़्यादा के रिटर्न बढ़िया मिल रहे हैं। देखिए मार्केट कैप कितनी बड़ी हो गई, चौहत्तर हज़ार करोड़ की यहाँ पे दिखाई दे रही है। काफ़ी बड़ी लार्ज कैप की कंपनी हो गई। 10 की फेस वैल्यू अभी भी है, 2019 की लिस्टेड कंपनी है। 51 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे है, प्राइस टू बुक वैल्यू 11.60 का, अर्निंग पर शेयर निकल के आ रहा करीब सत्तानवे रुपये और डिविडेंड भी पे करता है। रिटर्न वाइज अगर देखते हैं सिंस लिस्टेड, जब से लिस्ट हुई है करीब 19 में, तो आज की डेट में यदि आपने मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए कि 1 लाख की धनराशि किसी ने डाली होगी, जैसे ही लिस्ट हुई किसी ने खरीद लिया, तो आज की डेट में उसको 1 लाख के बदले आज अगर वो शेयर्स बेचता है तो सात लाख तिरासी हज़ार छः सौ अट्ठाईस रुपये उसकी वैल्यू निकल के आती है, इतना पैसा मिलेगा। ऑफकोर्स इतना बड़ा मल्टी बैगर है, करीब देखा जाए 4 साल में ही इतना बढ़िया रिटर्न बना के 700% कुछ कम नहीं तो दिखाई दे रहे हैं। अब क्वार्टर दर क्वार्टर देखिए, अब यही होता है कि बहुत अपने लाइफ टाइम हाई के पास ट्रेड हो रहा है और देखेंगे जून और मार्च के मध्य में पिछले वर्ष के क्वार्टर में देखते हैं तो सत्ताईस सौ सैंतीस करोड़ की टोटल जो है आमद थी। जून में अड़तीस सौ करोड़। साल दर साल क्वार्टर में बढ़ोतरी है, काफ़ी भारी बढ़ोतरी, करीब करीब देखा जाए तो काफ़ी अच्छी खासी मात्रा में। और पिछले क्वार्टर्स देखते हैं तैंतालीस सौ चौबीस करोड़ से तो कम होके आई है, काफ़ी अच्छी खासी कम होके आई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखिए यहाँ पे यहाँ पे कमी देखी गई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे इन्होंने मेंटेन किया हुआ फोर्टीन परसेंट क्वार्टर दर क्वार्टर। कारण ये है मोस्टली जो इनके वायर्स एंड केबल्स या जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स सामान बनते हैं उनमें एक मेजर रॉ मटेरियल लगता है, वो है कॉपर। कॉपर बीच में काफ़ी सस्ता हो गया, बहुत भाव फ्लक्चुएट होते रहते हैं। तो जैसे ही रॉ मटेरियल के दाम इनके लिए बढ़ते हैं या क्रूड ऑयल भी बढ़ता है, क्योंकि अगर देखा जाए वायर्स एंड केबल्स में कहीं ना कहीं उसका भी योगदान होता है, जो भी रबड़ प्लास्टिक के प्रोडक्ट्स होते हैं, तो उस वजह से इस कंपनी में भी फ्लक्चुएशन देखने को मिल सकता है उसके मार्जिन में। इस प्रकार से अगर नेट प्रॉफिट देखते हैं तो 403 करोड़ रहा पिछले क्वार्टर में 428 करोड़ और पिछले वर्ष के क्वार्टर में 223 करोड़, उससे बढ़ के आया, डबल हो गया करीब साल दर साल के क्वार्टर में। पिछले क्वार्टर से थोड़ा सा यहाँ पे झटका है। उसका कारण है कि देखिए भारतवर्ष में तो अनवरत जो कार्य चल रहा है चल रहा है, उसमें भारी डिमांड है, लेकिन जो एक्सपोर्ट है, एक्सपोर्ट में क्या हो जा रहा है कि वहाँ की जो इंडस्ट्रीज़ हैं, अब वायर्स एंड केबल्स या जो भी इनके प्रोडक्ट्स हैं, मेजर अगर कोई भी बिल्डिंग बन रही है, कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर का काम हो रहा है, कोई भी गाड़ी बन रही है, तो ऐसे में बहुत सारे प्रोडक्ट्स इनके जो है इस्तेमाल होते हैं। तो वहाँ डिमांड कम होने की वजह से इनमें भी प्रभाव देखने को मिल रहा है सेल्स में। तो कुछ क्वार्टर्स हो सकता है कि इश्यूज आएँ, तो वैसे में गिरावट भी हो सकती है, एक रिस्क ये भी बना हुआ है, और नहीं भी हो सकती क्योंकि ऐसे प्रोडक्ट की बहुत ज़्यादा डिमांड भी हो सकती है। हम अभी प्रोडक्ट्स भी देखें किस प्रकार के हैं। साल दर साल अगर हम देखते हैं तो बढ़िया नज़र आ रहा है, पाँच वर्षों में 16% जो है कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ निकल के आ रही है। एक भारी इंडस्ट्रीज़ है अगर देखा जाए, दोनों प्रकार के प्रोडक्ट्स हैं, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स बनाते ही बनाते हैं, बेचते ही बेचते हैं, तो बड़ी बड़ी कंपनियां भी इनसे अपने प्रोडक्ट्स लेती हैं जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर की हो गई। और रिटर्न आप देख ही चुके हैं, और रिटर्न ऑन इक्विटी देखते हैं पाँच वर्षों की बीस परसेंट निकल के आ रही है एक लंबे समय में। देखिए वायर्स एंड केबल्स का लीडर है अगर आप देखेंगे, करीब 24% मार्केट शेयर है और ग्रो हो रहा है। 25 इनके पास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हैं, 60 से ज़्यादा कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट्स है इनके प्रोडक्ट्स की, 4600 ऑथोराइज डिस्ट्रीब्यूटर्स और एक्सपैंड भी कर रहे हैं जिनके माध्यम से अपने प्रोडक्ट बेचते हैं, और दो लाख पाँच हज़ार से ज़्यादा रिटेलर्स कनेक्टिंग टू कंज्यूमर्स, यानी कि जो स्टोर्स होते हैं आपके नियरेस्ट वायर्स एंड केबल्स जो बेचते हैं वो हो गया। प्रोडक्ट्स में देखिए फ़ैन हो गया, कंडक्ट बोर्ड हो गया, एलईडी लाइट्स हो गई, स्विच बोर्ड्स, गियर्स हो गए। और देखिए बड़ी बड़ी जो कंपनियां जो इंफ्रास्ट्रक्चर बड़े बड़े होते हैं, इंडस्ट्री होती है, उनको भी अगर कोई इस्टेब्लिश हो रही है या ऑलरेडी इनमें डिमांड लगती रहती है, रिप्लेसमेंट में वायर्स वगैरह की डिमांड लगती रहती है। इस तरीके से घर को लाइट से सजाने के लिए अच्छी डिज़ाइनिंग लाइट्स, ये सारे चीज़ें, स्विच बोर्ड, गियर्स और इस प्रकार के नए नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करते रहते हैं। तो काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट्स हैं, चाहे कृषि का कार्य हो, वहाँ पे ट्यूबवेल वगैरह के लिए देखिए यहाँ पे मोटर्स वगैरह आपको दिखाई दे रहे हैं, या फिर इंडस्ट्रीज़ के लिए वायर्स हो गया, गीज़र हो गया, पाइप्स हो गए, कंडक्ट्स हो गए, ग्रीन केबल हो गया, स्विच बोर्ड्स हो गया, तो ये सारे प्रोडक्ट्स का निर्माण करती है। अब जो प्रमोटर्स के पास होल्डिंग है, तो एक चीज़ और नोटिस कीजिए कि जो पिछला वर्ष का रहा क्वार्टर जून से 2022 से 23 में, तो प्रमोटर्स की होल्डिंग थोड़ी सी घटी है, जहां 67.99% थी पिछले वर्ष के क्वार्टर में, वो अभी हो चुकी है 65.99%। यानी कि देखिए इनके पास कर्जा तो नहीं है जैसे कि हमने बैलेंस शीट में देखा, लेकिन कहीं ना कहीं इनकी होल्डिंग जो है डिक्रीज़ हो रही है, तो बेच रहे हैं कुछ और उससे फंड रेज कर रहे हैं। एफ I S अच्छे खासे हैं, 9.66% है। डोमेस्टिक जो इंस्टीट्यूशंस हैं 9.75% है, यानी इंस्टीट्यूशंस का फेवरेट स्टॉक है। बाकी रिटेल है 14.61% और बढ़िया रिटर्न बना के दिए हैं। तो आशा है कि आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया है पूरे तरीके से। फिर भी कोई सुझाव हो आपके या कुछ विचार रखना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। Thank you for watching this video friends.